Hello friends, welcome to my channel VISUAL ART HISTORY Mahi S. Friends, Sindhu घाटी सभ्यता का वीडियो मैं दे आप लोग को अपलोड कर चुकी हूँ, जो आप देख लीजिएगा। मेरी पिछली वीडियोस में लिंक है और आप उसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा, लिसन करिएगा। और ये वीडियो वैदिक काल से संबंधित है, जो वैदिक काल के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं मैं इसमें लेके आई हूँ। इस वीडियो को ला, लास्ट तक देखिएगा, जिसमें लगभग 50 क्वेश्चंस हैं, वन लाइन क्वेश्चंस, तो आपको ये वर्बली रीड करते हुए चले जाएँगे, आपको कंठस्थ हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं वैदिक काल। वैदिक काल कब से कब तक माना जाता है? संभवतः दूसरी शताब्दी तक। वैदिक काल को मुख्यतः किससे संबंधित कहा जाता है? वेदों से संबंधित माना जाता है। वेद आर्यों की संस्कृति का द्योतक भी है। जो वेद था, चारों वेद, वो आर्यों की संस्कृति का द्योतक माना जाता है। सिंधु सभ्यता के निवासी आर्य नहीं लगते थे, लेकिन उसके बाद जो वो ऋग्वेद में जो था वो दस्यु कहा जाता था, जिन्हें जो सिंधु सभ्यता के निवासी आर्य नहीं थे, वे संभवतः उस जाति के थे जिसे ऋग्वेद में दस्यु कहा जाता था। वर्तमान में जो द्रविड़ जातियाँ दक्षिण भारत में बसती हैं वो इसी प्रकार की परंपरा की जान पड़ती हैं। आर्यों के उत्तर भारत में बसने से दक्षिण भारत की ओर चली गई और वहीं बस गई। आर्य भारत में कहाँ से आए थे ये चीज़ थोड़ा विवादास्पद था कि आर्य किधर कहाँ निवास करते थे भारत में। तो कहा जाता है कि पुराणों से ये पता चला कि कश्मीर, सबसे पहले कश्मीर पामीर में केंद्रित थे। वो जब तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व में देश के अन्य स्थानों पर फैल गए। ठीक है, फिर गंगा सिंध कांठों के आर्य धनुष बाण घोड़े तथा रथ का प्रयोग करते थे। सेकंड है कि गंगा, थर्ड क्वेश्चन इसमें है जो वन लाइन, जो गंगा सिंध कांठों के आर्य किस चीज़ का प्रयोग करते थे? तो ये लोग धनुष बाण और घोड़े घोड़े तथा रथ का निर्माण कर चुके थे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे जो सिंधु घाटी सभ्यता में जो चीज़ें थी उसके पहले हमने प्रागैतिहासिक में पढ़ा था कि किसी तरीके से वो गोल तिकोन और इन सब पत्थरों से फिर औजारों से अपनी ज़रूरतों को पूरा करते थे, अपने आप को सेव करते थे। यहाँ पे वैदिक कार्य में आप देख रहे हैं धनुष बाण घोड़े तथा रथ का भी निर्माण होने लगा था। तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ें कैसे डेवलप होती चली गई थी ये देखा जा सकता है। आर्यों ने किस धातु का प्रयोग प्रारंभ कर दिया था? तो यहाँ पे लोहे है। पहले हम कांस्य, तांबा, टीन इन सब चीज़ों का आ, देख चुके थे सिंधु घाटी सभ्यता में, परंतु वैदिक काल में हम लोहे का इस्तेमाल देख सकते हैं कि लोहे का प्रयोग उस समय होता था। सैंधव सभ्यता के लोग नगर निवासी तथा व्यापारी थे, परंतु आर्य आ, क्या थे? आर्य कृषक तथा ग्रामवासी थे। जो आर्य थे वो कृषक और ग्रामवासी देखे जाते हैं। इस तरीके से जब स्टडी हम करते हैं तो ऐसा पता चलता है कि वो लोग ग्रामवासी थे। सैंधव सभ्यता आर्यों के घर किससे बनते थे? तो आर्यों के घर मिट्टी, लकड़ी व घास फूस पत्तियों से बनाए जाते थे। अथर्ववेद में शालाओं के निर्माण का उल्लेख भी आता है। ये शालाएँ स्तंभों, घास और बाँस की सहायता से निर्मित होती थी। आर्यों की शालाएँ कभी-कभी गायों को भी रखा जाता था। आर्यों के साथ आप गाय को भी सुने होंगे, गाय भी हमेशा उनके साथ रही हैं। आर्यों की भाषा क्या थी? आर्यों की भाषा जो थी वो संस्कृत भाषा थी। जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को क्या कहा जाता था? तो उन आर्यों के जीवन में जो अविवाहित महिलाएँ होती थी उसको अमाजू कहते थे। आर्यों की मुख्य पेय पदार्थ क्या थी? सोमरस था। यह वनस्पति से बनाया जाता था। आर्य मुख्यतः तीन प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे, वास, अधिवास और उष्णीस। ठीक है, तो ये वस्त्र हो गया उनका, आर्यों का। अब उनके जो मनोरंजन के साधन थे वो कौन-कौन से थे? संगीत, रथ दौड़, घुड़दौड़ तथा धूत क्रीड़ा। इस तरीके से अब हम आर्यों के मनोरंजन का साधन देख लेते हैं। फिर आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? वो पशुपालन और कृषि था। आर्यों का प्रिय पशु तथा प्रिय देवता था घोड़ा तथा इंद्र। आर्य मानते थे कि हमारे जो हम जो कृषि कृषि का कार्य करते हैं तो इंद्र देवता हमारे फ़सलों को पानी देते हैं, अर्थात उन्हों वो वर्षा कराते हैं। तो इस वजह से आर्यों के जो देवता थे वो इंद्र थे। आर्यों द्वारा खोजी गई धातु क्या थी? लोहा, जिसको उस समय श्याम तथा आयस कहते थे। तांबे को वो लोग क्या कहते थे? लोहित आयस। ठीक है। वैदिक काल में कलाएँ जो थी वो अध्ययन की जानकारी का स्रोत वैदिक साहित्य रहा है। ठीक है, और लोहार को कमीर कहते थे। उस समय जो था वो लोहार भी उस समय उनका कार्य करते थे, जो लोहे का काम, लकड़ी का काम करते थे, वो बढ़ई तथा लोहार को भी जोड़ते थे। लोहार हिरण से वैदिक युग में आभूषण भी बनाते थे। इसी प्रकार तथा अक्ष अथवा बढ़ईगिरी भी वैदिक काल का एक अत्यंत महत्वपूर्ण शिल्प था। यजुर्वेद में लोहार, कुम्हार और शिल्पकारों के साथ तक्षक और रथकार शब्द भी सम्मिलित है। तो इस समय हम देखते हैं कि किस तरीके से एक ग्राम का निकास हो चुका, विकास हो चुका था, एक ग्राम में किस तरह से रहते हैं लोग, रथ था, बढ़ईगिरी थी, लोहारगिरी, सारी चीज़ें हमें वैदिक काल में मिल जाती हैं। तांबे को लोहित अयस्क कहते थे। वैदिक काल में नौका का भी अनेक स्थानों में उल्लेख होता है। ये नौकाएँ विविध आकार प्रकार की होती थी। ये काठ काष्ठ से बनाई जाती थी, जिनका निर्माण बढ़ई करते थे। ऋग्वेद में चप्पू वाली नाव का भी उल्लेख आता है और विशाल नौकाओं का भी निश्चित तौर पे उल्लेख आता है, जो कि समुद्र मार्ग से व्यापार के लिए प्रयुक्त होती थी। वैदिक काल में वस्त्रों की सिलाई व बुनाई का भी उल्लेख हुआ है। ऊन काटने का कार्य प्रायः औरतें किया करती थी, स्त्रियाँ करती थीं। व्यापार के लिए दूर दूर तक जाने वाले व्यक्ति को क्या कहते थे उस समय? पहाड़ी कहते थे। ऋग्वेद ऋण देकर ब्याज लेने वाला व्यक्ति को वेनकाट कहा जाता था। मनुष्य एवं देवता के बीच मध्यस्थता वाला देवता अग्नि देवता कहा जाता था। ऋग्वेद में उल्लिखित सभी नदियों में सबसे महत्वपूर्ण तथा पवित्र नदी कौन सी मानी जाती थी? सरस्वती। ये सब चीज़ें बहुत ही लर्न करने लायक है क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है। ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख कितनी बार हुआ है? तो गंगा का उल्लेख एक बार हुआ है। यमुना का उल्लेख तीन बार हुआ है। उत्तर वैदिक काल में राजा के राज्याभिषेक के समय कौन सा यज्ञ किया जाता था? तो राजसूय यज्ञ। ये वाले क्वेश्चन आ चुके हैं। उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवसाय के बजाय किसके आधार पर निर्धारित होने लगा था? तो जो वर्ण था वो जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगा था। उत्तर वैदिक काल के हल को क्या कहते हैं? तो हल को सिरा कहते हैं। उत्तर वैदिक काल में मुद्रा की इकाई क्या थी? वो निष्क थी। ठीक है, नेक्स्ट। इन वन लाइन क्वेश्चन से पहले मैं आप लोग को एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि महाकाव्य में कला से संबंधित उल्लेख किस तरीके से उत्तर वैदिक काल में मिले हैं। रामायण एवं महाभारत में प्राप्त होने वाले कलात्मक संदर्भों से ज्ञात होता है कि उस समय वास्तुकला, मूर्तिकला और चित्रकला का पर्याप्त विकास हो चुका था। भवन निर्माण का कार्य उन्नति कर चुका था और प्रसाद, विमान, हर्म और अनेक प्रकार के भवन निर्मित होते थे। राजभवन, सत्व, सत, सप्तभौम, अष्टभौम और सहस्त्र स्तंभ आदि विशिष्ट प्रकार के होते थे। रामायण में हम कला का कैसे रूप देख सकते हैं? जब रामायण में राम द्वारा अश्वमेघ यज्ञ के अवसर पर सीता की स्वर्ण प्रतिमा निर्मित किए जाने का उल्लेख आता है, तो इसी प्रकार कीमती धातुओं से नाना प्रकार के बहुमूल्य रत्नों से अलंकृत रावण के पुष्पक विमान को उस काल के कलाकारों के शिल्प कौशल का उत्कृष्ट उदाहरण माना जाता है। इस तरीके से उस समय चित्रशाला गृहाड़ी शब्द से भी बहुसंख्यक चित्रशालाओं के अस्तित्व में भी होने का बोध होता है।
राम के राजप्रसाद की दीवार पर अनुपम चित्र उत्कीर्ण थे। तो इस तरीके से हम कैसे महाकाव्यों में कला का संबंध देख सकते हैं, उल्लेख देख सकते हैं। अब ये रामायण की बात हो गई। अब हम महाभारत के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि महाभारत में किस तरीके से कलाएँ को देखा गया था। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन जो है, महाभारत का पुराना नाम क्या है? तो महाभारत का पुराना नाम जय संहिता है। यह विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य माना जाता है। <coughs> सॉरी महाभारत में कलाओं से संबंधित विविध विवरण प्राप्त होते हैं। महाभारत के सभा पर्व में उल्लेखित युधिष्ठिर के सभागृह में अनेक स्तंभ थे और उसमें स्थान स्थान पर जो सुवर्ण वृक्ष निर्मित किए गए थे। तो इससे हमें पता चलता है कि उस समय किस तरीके से कला की होती थी। हीरा मोती आदि रत्नों से द्वार बनाए जाते थे। सभागृह की दीवारों को विभिन्न प्रकार से चित्रों को सजाया जाता था। सभा के मध्य से एक सरोवर बनाया गया था जिसमें स्वर्ण कमल लगाए गए थे। रत्न जड़ित सीढ़ियाँ बनाई गई थी, परंतु देखने वाले को इस जलाशय के स्थान पर ज़मीन होने का आभास होता था और आगे बढ़ते ही वह दर्शक पानी में गिर पड़ता था। इसी प्रकार हम पढ़ते हैं महाभारत का पुराना नाम जय संहिता, यह विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य था। तो महाका, महाभारत में किस तरह से कलाएँ संबंधित हैं, इसके बारे में हम जाने, जानते हैं, जान लेते हैं। महाभारत के सभा पर्व में उल्लेखित युधिष्ठिर के सभागृह में इस अनेक स्तंभ थे, उसमें स्थान स्थान पर सुवर्ण वृक्ष निर्मित किए गए थे। शायद ये रिपीट हो रहा है मेरे से। तो कह रत्न जड़ित सीढ़ियाँ बनाई गई थी, परंतु देखने वाले को इस जलाशय के स्थान पर ज़मीन होने का आभास होता था। और आगे बढ़ते ही यह दर्शक उस वहाँ पर ऐसा था कि जैसे पानी था और उसमें गिर पड़ता था। तो इस तरीके से महाभारत में किस तरीके से कलाकृतियाँ होती थी उसका हमें आभास हो जाता है इन सब पुराणों से, महाकाव्यों से। तो महाभारत से हमें इस तरीके का पता चलता है कि उस समय किस तरीके का कलाकृतियाँ हुआ करती थी। महाकाव्य के अतिरिक्त हम बौद्ध और जैन साहित्य में भी पढ़ते हैं। तो संस्कृत के नाटकों में, पौराणिक ग्रंथों में शिल्पकला के संबंधित अनेक जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। स्मृतियाँ तथा पुराणों में मंदिरों, मूर्तियों, चित्रों तथा अन्य प्रकार की कलाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सामग्री प्राप्त होती है। सबसे पहले हम जो वैदिक काल में विष्णु धर्मोत्तर पुराण के बारे में पढ़ते हैं तो उससे हमें सबसे ज़्यादा मूर्तिकला व चित्रकला पर अत्यंत उपयोगी सामग्री प्राप्त होता है। प्राचीन भारत की हिंदू कला से संबंधित प्रतीक चिन्ह, पुरा कथाएँ, देवी देवता, राक्षस देवताओं के वाहन, यक्ष, गंधर्व, अप्सराएँ, स्वर्ग, नर्क, सृष्टि प्रलय, अवतार, जीव जगत व परमात्मा की सत्ता आदि अवधारणाएँ ऐसे विषय हैं जिनमें, जिन्हें समझने के लिए उपरोक्त साहित्य का अध्ययन आवश्यक है।
इस तरीके से शतपथ ब्राह्मण में चर्म के वस्त्र को क्या कहा जाता था? अजीनवास। गोत्र नामक संस्था का जन्म कब हुआ था? उत्तर वैदिक काल में। किन महाकाव्यों द्वारा ज्ञात होता है कि उस समय तक वास्तुकला, मूर्तिकला व चित्रकला का पर्याप्त विकास हो चुका था? तो हम इसका आंसर क्या देंगे? रामायण और महाभारत के द्वारा। शिल्प को चारु, ललित और कारू उद्योग किसमें कहा गया था? अष्ट, अष्टाध्यायी में। और नाट्य शास्त्र में कलाओं के संबंध में पर्याप्त चर्चा होती है। वात्स्यायन के कामसूत्र में भी चौसठ कलाओं का ज़िक्र किया गया है, जो कि आलेख्य नामक अध्याय में प्राप्त होता है। ये क्वेश्चन हमेशा आता है, वात्स्यायन का कामसूत्र, भरत का नाट्यशास्त्र, विश्व धर्मोत्तर पुराण और अष्टाध्यायी में कला को, शिल्प को चारु तथा उद्योग को कारू कहा गया है। ये सारी चीज़ें बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कल्हणकृत राज तरंगिणी में भी मंदिरों, विहारों, स्तूपों, भवनों एवं मूर्तियों के निर्माण के, के उल्लेख मिलते हैं। पतंजलि के महाभाष्य में शिव भा, भागवतों द्वारा पूजी जाने वाली मूर्तियाँ एवं मूर्तियों एवं प्रतीकों का उल्लेख हुआ है। अर्थशास्त्र में भी दुर्गों तथा देवियों का उल्लेख हुआ है। वराहमिहिर की बृहद संहिता में वास्तुशिल्प एवं चित्रशिल्प संबंधी सूचना मिलती है। तो ये सारे जो हैं हम वैदिक काल के जो ग्रंथ हैं, महाकाव्य हैं, इन सब चीज़ों से हम कला का कैसे जान जान पाते हैं कि कैसे कलाकृतियाँ हुआ करती थी। अग्नि पुराण के लगभग एक दर्जन अध्याय मात्र मूर्ति कला पर प्रकाश डालते हैं। और स्कंद पुराण में किससे संबंध में चर्चा की गई है? वास्तु तथा प्रतिमा निर्माण पे। तो इस तरीके से ये जो सारे जो महाकाव्य थे, इसके द्वारा हम वैदिक काल की कला के बारे में पढ़ सकते हैं। एक एक और क्वेश्चन आपको ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाएगा। मानसार वास्तुकला के साथ साथ चित्रकला की उत्पत्ति एवं चित्रकर्म की प्रविधियों पर भी प्रकाश डालता है। मानसार एक महाकाव्य था। मानसार में बत्तीस प्रकार की कलाओं की चर्चा की गई है। जिस तरीके से चौंसठ कलाओं की चर्चा की गई है, उसी तरीके से मानसार में बत्तीस कल, प्रकार की कलाओं की चर्चा की गई है। तथा अठारहवें अध्याय में नागर द्रविड़ और बेसर प्रसादों का भी उल्लेख मिलता है। यह ग्रंथ चित्रकारों और मूर्तिकारों के उचित मार्गदर्शन प्रदान करता है। मानसार में भूदेवी, सरस्वती और गौरी की प्रतिमा लक्षणों के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध होती है तथा गौरी श्वेत वर्ण, दो भुजाधारी, दो नेत्र वाली और आसन पर स्थित कर करंड मुकुट और केशबंध से युक्त होनी चाहिए।
अच्छा, समरांगण सूत्रधार के बारे में आप लोग को भी समझ लेना चाहिए थोड़ा सा। भोजकृत समरांगण सूत्रधार ये ग्यारहवीं शती का महत्वपूर्ण शिल्प ग्रंथ है, जिसके अंतर्गत मंदिर वास्तु के साथ साथ चित्रकला संबंधी उपयोगी सूचनाएं प्राप्त होती हैं। इसमें 20 प्रकार के प्रासाद, मंदिर व विमान आदि गिनाए गए हैं। मेरु, मंदर, कैलाश, विमान, छंद, नंदन, समुद्र, पद्म, गरुड़, नंदीवर्धन, गज, कुंजर, महागृहराज, वृष, हंस, कुंभ, सर्वतोभद्र, मृगराज, वर्तुल, चतुरस्र, चतुष्कोण, षोड़शास्त्र और अष्टास्त्र। इसी ग्रंथ के संतानवे फिफ्टी सेवेंथवें और उनसठवें अध्याय में उक्त 20 प्रकार के मंदिरों के सूक्ष्म लक्षणों पर विस्तार से प्रकाश डाला गया है। इनमें छह भूमियां होती हैं। विमान, छंद, नंदन भी इसी वर्ग में आते हैं। वैदिक वैदिक काल का एक और भी महाग्रंथ है जो अपराजित परीक्षा नामक ग्रंथ है। निम्नलिखित चौदह प्रकार के मंदिर जिसमें गिनाए गए हैं। अपराजित परीक्षा, आपको ये क्वेश्चन आ सकता है, अपराजित परीक्षा किस काल का ग्रंथ है? तो वैदिक काल का ग्रंथ है। क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, आपको डिटेल में ये चीज़ें पढ़नी होगी और मेरा पूरा वीडियो आप देखिए, आपको बहुत ही हेल्पफुल हो जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि इस वीडियो में आपका वैदिक काल पूरा कंप्लीट हो जाएगा। विष्णु धर्मोत्तर पुराण जो सातवीं शताब्दी में है, तृतीय खंड में 101 प्रकार के प्रसादों मंदिरों का उल्लेख मिलता है। ये जो हम पढ़ रहे थे ग्रंथ के बारे में, तो उसमें किस तरीके से मिलता है, तो विष्णु धर्मोत्तर पुराण जो सातवीं शताब्दी, इसको कहते हैं, ये गुप्त वंश के टाइम में बना था। तो इसके जो एटी सेवेंथ मीन्स सत्तासीवें अध्याय में सर्वतोभद्र नामक एक प्रकार का प्रसाद का विवरण है। अट्ठासीवें अध्याय में सामान्य प्रकार के प्रसादों का सौ रूपों का वर्णन मिलता है विष्णु धर्मोत्तर पुराण में। प्रत्येक सामान्य प्रसाद के तीन सब समान भाग जगती, कटी और मंजरी। जगती को वसुधा कहते हैं, कटी को दीवार, दीवार को कटी कहते हैं, मंजर, मंजरी कूट, श्रृंग और तल, वलभी और शिखर का उल्लेख मिलता है। एक अन्य शिल्प ग्रंथ है ईशान शिव गुरुदेव पद्धति। इसमें मंदिर वस्तु की तीन प्रमुख शैलियां हैं, नागर, द्रविड़ और बेसर का उल्लेख मिलता है। यह ग्रंथ भी दसवीं और ग्यारहवीं शती ईस्वी का है। इस ग्रंथ में कहा गया है कि ब्रह्मा तथा ऋषि परंपरा के पश्चात महान स्थपति मय ने विशाल व्याख्या स्वरूप विशेष रूप से 20 मुख्य प्रसादों का वर्णन किया है। इस ग्रंथ के अनुसार नागर विमान वर्गाकार होता है। इसका स्थान हिमालय के विंध्य के बीच की भूभाग में है। ग्रंथ में नागर विमान को सात्विक द्रविड़ विमान को राजसिक और वेसर विमान को तामसिक संज्ञा दी गई है। प्रथम की षटभुजी, अष्टभुजी और गज पृष्ठा और द्वितीय को वृत्ताकार व वर्ग का, वर्गाकार कहा गया है। इस तरीके से शिल्प रत्न में विमान शिल्प से संबंधित सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। शिल्प रत्न में किस तरीके से सूचनाएँ प्राप्त होती हैं? विमान शिल्प से संबंधित। इसके अनुसार नागर प्रासाद आधार पर शिखर व वर्गाकार होते हैं और द्रविड़ प्रसाद का शरीर वर्गाकार गुंबदीय भाग षटभुजी अथवा अष्टभुजी होता है। वृहद शिल्प शास्त्र नामक मध्यकालीन वास्तुशास्त्र में मंदिरों के प्रभेदक दो तालिकाएँ दी गई हैं। प्रथम तालिका में नागर, द्रविड़, मिश्रक, लतिना, साधार, भूमि, नागर, पुष्पक विमान तथा द्वितीय तालिका में नागर, द्रविड़, विराट, भूमि, लतिका, साधार तथा मिश्रक की गणना की गई है। इस तरीके से ये हमारा वैदिक काल से लेके विष्णु धर्मोत्तर पुराण सेवेंथ और दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी तक के जो ग्रंथ थे उसमें किस तरीके से कला का वर्णन हुआ है मैंने आप लोग को बता दिया। ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको आप बार बार सुनते जाइए। कुछ चीज़ें मैंने नोट की है, कुछ नहीं नोट की है। जो नहीं नोट की है उसको आप अपने एक पेन पेपर लेके नोट डाउन करते जाइए और जो चीज़ें नहीं समझ में आए मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको फिर से उसको रिपीट कर दूँगी। So thank you for watching my video and keep watching, keep learning.